Welcome back everyone. इस एपिसोड में बात करेंगे infibeam avenues लिमिटेड के बारे में। देखिए, infibeam avenues जिस तरीके से यहाँ पे ग्रोथ आ रही है, हमें क्लियरली पता चल रहा है कि मार्केट कुछ ऐसी चीज़ को डिस्काउंट कर रही है जो यहाँ पे कहीं ना कहीं अननोन है। तो यहाँ पे फैक्टर्स क्या रह सकते हैं, थोड़ा सा उसको डिस्कस करने की चेष्टा करते हैं। देखिए, सबसे पहली चीज़ तो यहाँ पर यह आती है कि जितना भी ये पेमेंट एग्रीगेटर के बिजनेसेस हैं, इन बिजनेसेस के अंदर काफी अच्छी ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है। क्यों? क्योंकि इंडिया के अंदर काफी सारे नए स्टार्टअप्स जो है हमें आते हुए नजर आ रहे हैं एंड ये जो है एक मेजर बिजनेस नीड है अगर आपने ऑनलाइन जाना है। इनफैक्ट एक नेसेसरी बिजनेस चीज है। अब इस मार्केट को बहुत अच्छे तरीके से कैप्चर किया हुआ है आइडली यहाँ पे रेजर पे ने, बट infibeam का जिनके साथ में कॉन्ट्रैक्ट्स हुए हुए हैं, काफी सारी गवर्नमेंट की कंपनीज के साथ में भी इनके कॉन्ट्रैक्ट हैं। इनफैक्ट इंस्टीट्यूशन एंड जितने भी ये कॉलेजेस हैं अगर आप देखेंगे तो वो मोस्टली इन्हीं के प्लेटफॉर्म को यूज करते हैं। अभी थोड़ा सा चेंज जरूर हम लोग को रिसेंट टाइम्स में देखने को मिला। इसके अलावा कंपनी का जो बिजनेस है, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट हो गए, सर्विसेज हो गए, मेंटेनेंस हो गए, वेब डेवलपमेंट हो गए, तो ये जो बिजनेसेस चैनल्स हैं काफी तेजी से ग्रो कर रहे हैं एंड ये कंपनी 2017 में ही यहाँ पे इनकॉर्पोरेट हुई थी। साथ ही में एक यहाँ पर न्यूज है, earlier India's first AI powered fintech company received the principal approval from the RBI to operate as a payment aggregator in October 2022। इसके अलावा ये आर्टिकल आप आकर देख सकते हैं infibeam avenues के अराउंड, तो आपको एक अच्छा आइडिया लग जाएगा। जैसा हम लोग बात कर रहे थे, RBI final authorization for payment aggregator licence जो है इनको मिल गया है, जिसकी वजह से इतनी मेजर अल्टीमेटली हमें जो स्टॉक के अंदर सर्ज है वो देखने को मिल रहा है। अगर हम लोग यहाँ पे वैल्यूएशंस की बात करते हैं इस कंपनी के, इंडस्ट्री के पीई से स्टॉक ऊपर नजर आता है, पेग रेशियो 10.5 का है। जैसा हम लोग बात कर रहे थे कि मार्केट जो है यहाँ पे इसके फ्यूचर को ही डिस्काउंट हमें करता हुआ नजर आ रहा है, तो वो एक इंपॉर्टेंट चीज है समझना। एंड अगर नेक्स्ट क्वार्टर के रिजल्ट्स इतने अच्छे नहीं रहते जितना सब एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो फिर थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक फेस जरूर देखने को मिल सकता है। बट अगेन, क्योंकि अभी से ही इतना अच्छा ट्रैक जर्नी रहा है, जहाँ दिसंबर 2023 में लास्ट ईयर के कंपैरिजन में सेल्स के अंदर एक बहुत ही अच्छा सर्ज हमें देखने को मिला, क्लोज टू 100% का सर्ज था, तो आप अल्टीमेटली इसी चीज को नोटिस भी करोगे। इनफैक्ट 100% ज्यादा का सर्ज है यहाँ पर, 830 जो इसका डबल है उससे काफी ऊपर है। तो अल्टीमेटली क्या चीज है कि आप नोटिस करेंगे कि सेल्स जो है वो ऑलरेडी ड्राइव हो रही है कंपनी में, एंड अगर ये रिजल्ट्स कंटिन्यू रहते हैं तो ये मोमेंटम जो है और ज्यादा ड्राइव हो सकता है। 7% के आसपास के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन रहे, नेट प्रॉफिट 41 करोड़ के आसपास रहा। अगर हम लोग यहाँ पे एनुअल लेवल पे सेल्स की बात करें तो जबरदस्त ग्रोथ हमें कोविड के पीरियड के टाइम से ही देखने को मिल रही है, स्पेशली आफ्टर 2021, एंड 9% के आसपास मार्जिन रहे। मार्जिन जरूर मैं कहूँगा थोड़े से हैम्पर में, एक बार डबल डिजिट में आ जाएंगे तो चीजें बेटर होंगी। बट जब आप नए प्रोडक्ट्स बिल्ड कर रहे होते हैं, नए मार्केट कैप्चर कर रहे होते हैं, तो टॉप लेवल पे काफी सारे एक्सपेंस होते हैं जो आपको बेयर करने पड़ते हैं, be it R and D expense और एनी अदर एक्सपेंस, लाइसेंस का एक्सपेंस होते हैं। तो बहुत सारी चीजें हैं जो यहाँ पे समझनी पड़ेंगी एंड अल्टीमेटली ये जो मार्जिन है कैचअप करते हुए हमें नजर आ सकते हैं।
2960 करोड़ के रिजर्व्स है कंपनी के पास में एंड डेट यहाँ पे हमें नहीं देखने को मिल रहा है, which is a good thing. And management का बिलीफ शुरू से ही ऐसा नजर आता है नंबर्स को देख के कि वो लोग डेट के थोड़े से और डेट को फेवर नहीं करते हैं। एफ आई आईज ने अपने स्टेक को यहाँ पे सिमिलर लेवल पे मेंटेन करा हुआ है। पब्लिक के पास में स्टेक थोड़ा सा ज्यादा है एंड उसमें भी जो वेल्दी इन्वेस्टर्स एंड कंपनीज यहाँ पे इसे होल्ड करते हैं वो आपके स्क्रीन पर है। अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं डिविडेंड की, तो 18 सितंबर 2023 को लास्ट यहाँ पे डिविडेंड हमें देखने को मिला था कंपनी के द्वारा। आइए चार्ट्स पर डिस्कशन करते हैं। देखिए यहाँ पे जो है एक हमें राउंडिंग बॉटम पैटर्न चार्ट्स पे देखने को मिला है एंड ये जो नेकलाइन है आज के दिन पे ब्रेक हो गया है, बट इसका 40.75 पे एक प्रीवियस रेजिस्टेंस है एंड वो एक क्रिटिकल रेजिस्टेंस है। अगर हम लोग यहाँ से थोड़ा सा पीछे जाकर देखते हैं तो ये रेजिस्टेंस 2018 का रेजिस्टेंस है एंड इसके ऊपर आप देखेंगे कि कोई मेजर जोन नहीं है अप अंटिल 49.45, तो इसके ऊपर जो है मोमेंटम ड्राइव हो सकता है, बट अल्टीमेटली जिस जोन में स्टॉक अभी है यहाँ पे मोमेंटम थोड़ा सा हैम्पर हो रहा है। तो देखने वाली बात यही रहेगी कितनी जल्दी ये 41 रुपीस के जोन के आसपास में क्लोजिंग मिलेगी, बिकॉज वो जो है एक पॉजिटिव सिग्नल रहेगा यहाँ पे कंपनी के इन्वेस्टर्स के लिए। एंड उसके बाद 49.45 पे नेक्स्ट रेजिस्टेंस है, जैसा हम लोग बात कर रहे थे, उसके बीच में बहुत ही क्लियर जोन है यहाँ पे इस पर्टिकुलर कंपनी का। ब्रेकडाउन अगर यहाँ से आने लगते हैं तो इनिशियल सपोर्ट लेवल 33.50 पे है। इसके नीचे जो है एक छोटा सा जोन है 31.59 का, बट ये जोन अगर ब्रेक होते हैं तो फिर थोड़े से प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिल सकते हैं। But with that said, I really hope you guys enjoy this episode. अगर आपको कोई भी डाउट है please feel free to ask it in the comment section below. अगर आप चाहते हैं कि इसके हम लोग बिजनेस मॉडल के अराउंड एक डिटेल वीडियो बनाएं तो तब भी आप हमें जरूर बताना and we'll be more than delighted to share that with you. With that said, I really hope you guys enjoy this episode and I will see you guys in the next one.